C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। Kaksha-7 की Ganit की पाठ्यपुस्तक का ध्वनि पाठ। अध्याय 5, Rekha एवं कोण, पृष्ठ 117 है। 5.3.3 Tiryakchedi Rekha द्वारा निर्मित कोण। आकृति 5.24 में आप देखते हैं कि रेखाएं L एवं M Tiryakchedi Rekha P द्वारा काटी जा रही हैं। इस प्रकार बनने वाले 1 से 8 तक अंकित कोणों के विशिष्ट नाम हैं। अंतः कोण, कोण 3, कोण 4, कोण 5, कोण 6। बाह्य कोण, कोण 1, कोण 2, कोण 7, कोण 8। संगत कोणों के युग्म, कोण 1 और कोण 5, कोण 2 और कोण 6, कोण 3 और कोण 7, कोण 4 और कोण 8। एकांतर अंतः कोणों के युग्म, कोण 3 और कोण 6, कोण 4 और कोण 5। एकांतर बाह्य कोणों के युग्म, कोण 1 और कोण 8, कोण 2 और कोण 7। Tiryakchedi Rekha के एक ही तरफ बने अंतः कोणों के युग्म, कोण 3 और कोण 5, कोण 4 और कोण 6। आकृति 5.24। इस आकृति में P रेखाएं L और M की Tiryakchedi Rekha है। Rekha P Rekha L को इस प्रकार काटती है जिससे 4 कोण मिलते हैं, कोण 1, कोण 2, कोण 3 एवं कोण 4। Rekha P Rekha M को इस प्रकार काटती है जिससे 4 कोण प्राप्त होते हैं, कोण 5, कोण 6, कोण 7 एवं कोण 8। पृष्ठ 118। टिप्पणी। आकृति 5.25 में कोण 1 एवं कोण 5 जैसे संगत कोणों में निम्नलिखित सम्मिलित होते हैं।
एक, विभिन्न शीर्ष। दो, Tiryakchedi Rekha के एक ही तरफ बने होते हैं। तीन, दो रेखाओं के सापेक्ष संगत स्थितियों यानी ऊपर अथवा नीचे, बायां अथवा दायां में होते हैं। आकृति पाँच दशमलव दो पाँच। यहाँ चार Tiryakchedi Rekhayein दी गई हैं। कोण एक और कोण पाँच, कोण तीन और कोण सात, कोण दो और कोण छह, कोण चार और कोण आठ संगत कोणों को दर्शाती हैं। आकृति पाँच दशमलव दो छह में कोण तीन एवं कोण छह जैसे अंतः एकांतर कोण एक के विभिन्न शीर्ष होते हैं। दो Tiryakchedi Rekha के सम्मुख स्थिति पर बने होते हैं। तीन, दो रेखाओं के मध्य स्थित होते हैं। आकृति पाँच दशमलव दो छह। यहाँ दो Tiryakchedi Rekhayein दी गई हैं। कोण तीन और कोण छह, कोण चार और कोण पाँच अंतः एकांतर कोण को दर्शाती हैं। प्रयास कीजिए। प्रत्येक आकृति में कोण युग्म को नाम दीजिए। यहाँ छह अलग-अलग आकृतियां दी गई हैं, जिनमें एक से बारह तक के अलग-अलग कोण दिए गए हैं। पाँच दशमलव तीन दशमलव चार समांतर रेखाओं की Tiryakchedi Rekha. क्या आपको याद है कि समांतर रेखाएं क्या हैं? ये किसी तल में ऐसी रेखाएं होती हैं जो एक दूसरे से कहीं नहीं मिलती। क्या आप निम्नलिखित आकृतियों में समांतर रेखाओं की पहचान कर सकते हैं? आकृति पाँच दशमलव दो सात, पृष्ठ एक सौ उन्नीस। आकृति पाँच दशमलव दो सात। यहाँ चार अलग-अलग आकृतियां हैं। यहाँ एक सीढ़ी, एक कपड़े सुखाने का स्टैंड, एक टाइल और एक लिफाफा दिया गया है। समांतर रेखाओं की Tiryakchedi Rekha या तिर्यक Rekha से बहुत ही रुचिकर परिणाम प्राप्त होते हैं।
इन्हें कीजिए। एक रेखांकित कागज लीजिए। दो मोटी रंगीली समांतर रेखाएँ L और M खींचिए। रेखाएँ L और M की एक Tiryakchedi Rekha T खींचिए। कोण एक और कोण दो को लेबल कीजिए, जैसा कि आकृति पाँच दशमलव दो आठ एक में दर्शाया गया है। खींची गई आकृति पर एक अनुरेखण कागज यानी ट्रेसिंग पेपर रखिए। रेखाएँ L, M और T की प्रतिलिपि बनाइए। ट्रेसिंग पेपर को T के अनु तब तक खिसकाइए जब तक L, M के संपाती न हो जाए। आप पाते हैं कि प्रतिलिपित आकृति का कोण एक मूल आकृति के कोण दो के संपाती हो जाता है। वास्तव में आप निम्नलिखित परिणामों को अनुरेखण एवं खिसकाने के क्रियाकलाप से सत्यापित कर सकते हैं। एक, कोण एक बराबर कोण दो। दो, कोण तीन बराबर कोण चार। तीन, कोण पाँच बराबर कोण छह। चार, कोण सात बराबर कोण आठ। यहाँ आकृति पाँच दशमलव आठ की चारों आकृतियाँ दिखाई गई हैं। पृष्ठ एक सौ बीस। यह क्रियाकलाप निम्नलिखित तथ्य को दृष्टांतित करती है। यदि दो समांतर रेखाएँ किसी Tiryakchedi Rekha द्वारा काटी जाती हैं तो संगत कोणों के प्रत्येक युग्म का माप समान होता है। इस परिणाम का उपयोग करते हुए हम एक दूसरा रुचिकर परिणाम प्राप्त करते हैं। आकृति पाँच दशमलव दो नौ को देखिए। आकृति पाँच दशमलव दो नौ। यहाँ समांतर रेखाएँ L और M Rekha T द्वारा काटी जा रही हैं और ये एक Tiryakchedi Rekha बनाती है। जब समांतर रेखाएँ L और M Rekha T द्वारा काटी जाती हैं तो कोण तीन बराबर कोण सात, Shirshbhimukh kon, परंतु कोण सात बराबर कोण आठ, संगत कोण, इसलिए कोण तीन बराबर कोण आठ। इसी प्रकार आप दर्शा सकते हैं कि कोण एक बराबर कोण छह।
अतः हमें निम्नलिखित परिणाम की प्राप्ति होती है। यदि दो समांतर रेखाएँ किसी Tiryakchedi Rekha द्वारा काटी जाती हैं तो अंतः एकांतर कोणों का प्रत्येक युग्म समान होता है। यह दूसरा परिणाम हमें एक और रुचिकर गुणधर्म की ओर अग्रसर करता है। फिर से आकृति पाँच दशमलव दो नौ में दिए हुए आलेख से कोण तीन जमा कोण एक बराबर एक सौ अस्सी डिग्री। कोण तीन और कोण एक Raikhik yugma बनाते हैं, परंतु कोण एक बराबर कोण छह, अंतः एकांतर कोणों का एक युग्म। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि कोण तीन जमा कोण छह बराबर एक सौ अस्सी डिग्री। इसी प्रकार कोण एक जमा कोण आठ बराबर एक सौ अस्सी डिग्री। इस प्रकार हमें निम्नलिखित परिणाम की प्राप्ति होती है। यदि दो समांतर रेखाएँ किसी एक Tiryakchedi Rekha द्वारा काटी जाती हैं तो Tiryakchedi Rekha के एक ही तरफ को बने अंतः कोणों का प्रत्येक युग्म संपूरक होता है। सुसंगत आकृतियों को ध्यान में रखते हुए आप इन परिणामों को बहुत आसानी से स्मरण कर सकते हैं। संगत कोणों के लिए एफ आकार को ध्यान में रखिए। यहाँ दी गई तीन आकृतियों से ये दर्शाया गया है। पृष्ठ 121। एकांतर कोणों के लिए Z आकार को ध्यान में रखिए। यहाँ दी गई तीन आकृतियों से ये दर्शाया गया है। इन्हें कीजिए। समांतर रेखाओं का एक युग्म एवं एक Tiryakchedi Rekha खींचिए। कोणों को मापकर उपर्युक्त तीन कथनों का सत्यापन कीजिए। प्रयास कीजिए। यहाँ छह अलग-अलग आकृतियाँ दी गई हैं और उनके बारे में यहाँ बताया गया है। L समांतर है M के, T एक Tiryakchedi Rekha है, कोण X बराबर डैश।
ए समांतर बी के, सी एक Tiryakchedi Rekha है। कोण Y बराबर डैश। L1 L2 दो रेखाएँ हैं। T एक Tiryakchedi Rekha है। क्या कोण एक बराबर कोण दो हैं? L समांतर है M के, T एक Tiryakchedi Rekha है। कोण Z बराबर डैश। L समांतर M के, T एक Tiryakchedi Rekha है। कोण X बराबर डैश। L समांतर है M के, P समांतर है Q के। A B C D ज्ञात कीजिए। पृष्ठ 122। 5.4 समांतर रेखाओं की जांच। यदि दो रेखाएँ समांतर हैं तो आप जानते हैं कि एक Tiryakchedi Rekha की सहायता से समान संगत कोणों का एक युग्म प्राप्त होता है। समान अंतः एकांतर कोणों का युग्म प्राप्त होता है और Tiryakchedi Rekha के एक ही तरफ बने अंतः कोण जो संपूरक होते हैं। जब दो रेखाएँ दी हुई हैं तो क्या कोई ऐसी विधि है जिसकी सहायता से यह जांच की जा सके कि दी हुई रेखाएँ समांतर हैं अथवा नहीं? जीवन से जुड़ी अनेक परिस्थितियों में आपको इस कौशल की आवश्यकता होती है। इन खंडों को आकृति पाँच दशमलव तीन शून्य खींचने के लिए एक नक्शानवीश बढ़ई के वर्ग एवं रूलर का प्रयोग करता है। वह दावा करता है कि ये समांतर हैं। कैसे? क्या आप देख पाते हैं कि उसने संगत कोणों को समान रखा है? यहाँ Tiryakchedi Rekha क्या है? अतः जब एक Tiryakchedi Rekha दो रेखाओं को इस प्रकार काटती है कि संगत कोणों के युग्म समान हैं, तो रेखाएँ समांतर होती हैं। आकृति पाँच दशमलव तीन शून्य। यहाँ एक आकृति दी गई है।
अक्षर Z आकृति पाँच दशमलव तीन एक को देखिए। यहाँ क्षैतिज खंड समांतर हैं, क्योंकि एकांतर कोण समान हैं। जब एक Tiryakchedi Rekha दो रेखाओं को इस प्रकार काटती है कि अंतः एकांतर कोणों का युग्म समान है तो रेखाएँ समांतर होती हैं। आकृति पाँच दशमलव तीन एक। यहाँ एक आकृति दी गई है जो अंग्रेज़ी अक्षर Z को दर्शाती है। एक Rekha L खींचिए। आकृति पाँच दशमलव तीन दो। Rekha L के लंबवत एक Rekha M खींचिए। एक Rekha P इस प्रकार खींचिए ताकि P M के लंबवत हो। इस प्रकार P L लंब पर लंब है। आप पाते हैं कि P L के समांतर है कैसे? यह इसलिए है क्योंकि आपने P को इस प्रकार खींचा है कि कोण A जमा कोण दो बराबर 180 डिग्री। अतः जब एक Tiryakchedi Rekha दो रेखाओं को इस प्रकार काटती है कि Tiryakchedi Rekha के एक ही तरफ़ बने अंतः कोणों का युग्म संपूरक है तो रेखाएँ समांतर होती हैं। पाँच दशमलव तीन दो। यहाँ एक आकृति दी गई है जिसमें Rekha P और Rekha L को Rekha M लंबवत काट रही है। कोण एक और कोण दो नब्बे डिग्री हैं। प्रयास कीजिए। यहाँ तीन आकृतियाँ दी गई हैं। क्या L M के समांतर है? क्यों? क्या L M के समांतर है? क्यों? यदि L M के समांतर है तो X क्या है? पृष्ठ 123 प्रश्नावली पाँच दशमलव दो। एक। निम्नलिखित कथनों में प्रत्येक कथन में उपयोग किए गए गुणधर्म का वर्णन कीजिए। आकृति पाँच दशमलव तीन तीन। एक। यदि ए बी के समांतर है तो कोण एक बराबर कोण पाँच। दो। यदि कोण चार बराबर कोण छह तो ए बी के समांतर है। तीन। यदि कोण चार जमा कोण पाँच बराबर एक सौ अस्सी डिग्री तो ए समांतर है बी के।
आकृति पाँच दशमलव तीन तीन। यहाँ एक आकृति दी गई है जिसमें Rekha ए और Rekha बी को दो अन्य रेखाएँ काटती हैं। दो। आकृति पाँच दशमलव तीन चार में निम्नलिखित की पहचान कीजिए। एक, संगत कोणों के युग्म। दो, अंतः एकांतर कोणों के युग्म। तीन, Tiryakchedi Rekha के एक तरफ़ बने अंतः कोणों के युग्म। चार, Shirshbhimukh kon. आकृति पाँच दशमलव तीन चार। यहाँ एक आकृति दी गई है जिसमें Rekha ए और Rekha बी को Rekha सी काटती है। तीन, संलग्न आकृति में पी क्यू के समांतर है। अज्ञात कोण ज्ञात कीजिए। चार, यदि एल एम के समांतर है तो निम्नलिखित आकृतियों में प्रत्येक में x का मान ज्ञात कीजिए। यहाँ दो अलग-अलग आकृतियाँ दी गई हैं। पाँच, दी हुई आकृति में दो कोणों की भुजाएँ समांतर हैं। यदि कोण ABC बराबर सत्तर डिग्री है तो एक, कोण DGC ज्ञात कीजिए। दो, कोण DEF ज्ञात कीजिए। छह, नीचे दी हुई आकृतियों में निर्णय लीजिए कि क्या L M के समांतर है। यहाँ चार अलग-अलग आकृतियाँ दी गई हैं। हमने क्या चर्चा की? एक, हम स्मरण करते हैं कि एक, एक रेखाखंड के दो अंत बिंदु होते हैं। दो, एक किरण का केवल एक अंत बिंदु इसका शीर्ष होता है। तीन, एक Rekha का किसी भी तरफ़ कोई अंत बिंदु नहीं होता है। पृष्ठ 124। दो, एक कोण का निर्माण तब होता है जब दो रेखाएँ अथवा किरण अथवा रेखाखंड एक दूसरे को मिलती हैं। कोण युग्म प्रतिबंध। दो Poorak kon मापों का योग 90 डिग्री है। दो Sampoorak kon मापों का योग 180 डिग्री है।
दो आसन्न कोण, एक उभयनिष्ठ शीर्ष और एक उभयनिष्ठ भुजा होती है, परंतु कोई उभयनिष्ठ अंतस्थ नहीं होता है। Raikhik yugma, आसन्न एवं संपूरक। तीन। जब दो रेखाएँ L और M एक दूसरे से मिलती हैं तो हम कहते हैं कि ये रेखाएँ प्रतिच्छेद करती हैं। मिलान बिंदु प्रतिच्छेद बिंदु कहलाता है। ऐसी रेखाएँ जिन्हें कितना भी बढ़ाया जाए आपस में नहीं मिलती, समांतर रेखाएँ कहलाती हैं। चार। एक। जब दो रेखाएँ प्रतिच्छेद करती हैं, सामान्यतः अक्षर X की भांति दिखाई देती हैं, तो हमें सम्मुख कोणों के दो युग्म प्राप्त होते हैं। इन्हें Shirshbhimukh kon कहा जाता है। इनका माप समान होता है। दो। दो अथवा अधिक रेखाओं को विभिन्न बिंदुओं पर प्रतिच्छेद करने वाली Rekha Tiryakchedi Rekhayein कहलाती है। तीन। एक Tiryakchedi Rekhayein आरेख से विभिन्न प्रकार के कोण प्राप्त होते हैं। चार। आकृति में हमें मिलता है कोणों के प्रकार दर्शाने वाले कोण, अंतः कोण तीन, कोण चार, कोण पाँच, कोण छह। बाह्य कोण एक, कोण दो, कोण सात, कोण आठ। संगत कोण एक तथा कोण पाँच, कोण दो एवं कोण छह। कोण तीन तथा कोण सात, कोण चार एवं कोण आठ। अंतः एकांतर कोण तीन तथा कोण छह, कोण चार एवं कोण पाँच। बाह्य एकांतर कोण एक तथा कोण आठ, कोण दो एवं कोण सात। Tiryakchedi Rekhayein के एक ही तरफ बने अंतः कोणों के युग्म कोण तीन तथा कोण पाँच, कोण चार एवं कोण छह।
पाँच। जब एक Tiryakchedi Rekha दो समांतर रेखाओं को काटती है तो हमें निम्नलिखित रुचिकर संबंध प्राप्त होते हैं। संगत कोणों का प्रत्येक युग्म समान होता है। कोण एक बराबर कोण पाँच, कोण तीन बराबर कोण सात, कोण दो बराबर कोण छह, कोण चार बराबर कोण आठ। अंतः एकांतर कोणों के युग्म समान होते हैं। कोण तीन बराबर कोण छह, कोण चार बराबर कोण पाँच। Tiryakchedi Rekha के एक ही तरफ बने अंतः कोणों का प्रत्येक युग्म संपूरक होता है। कोण तीन जमा कोण पाँच बराबर एक सौ अस्सी डिग्री। कोण चार जमा कोण छह बराबर एक सौ अस्सी डिग्री। अभी आप सुन रहे थे Kaksha-7 की Ganit की ध्वनि पाठ्य पुस्तक। कार्यक्रम समन्वयक डॉक्टर राजेश कुमार निमेश, वाचन स्वर गौरव मारवा, तकनीकी समन्वयक बटिलैंग लिंगडो, तकनीकी सहायक विकास सांगवान, निर्माण सहयोग सौम्या मलिक, निर्देशन व निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति CIET NCERT नई दिल्ली, भारत।